आए अब देखिए जॉइंट वेंचर्स की अकाउंटिंग देखते हैं कि कैसे। अब बिजनेस जॉइंटली ओन्ड, और इसमें जो वर्ड अब यूज़ हो रहा है स्पेशल पर्पस एंटिटी और स्पेशल पर्पस व्हीकल, ये है असल में मेन रीज़न कि ये जो जॉइंट वेंचर्स बनाती हैं बड़ी बड़ी कंपनियाँ। आप सोचें कि मिलत ट्रैक्टर हो गया या मुगल स्टील मिल हो गए, इन्होंने बड़े बड़े जगहों पर जॉइंट वेंचर शुरू किए हो गए। इसके पर्पस तो बहुत हैं, लेकिन यहाँ डिटेल में हम जाएंगे कि बेसिकली होता ये है कि आप इन अपने लॉसेज या अपने गेन की वजह से इनको बना लेते हैं और फिर उसके बाद डिस्पोज ऑफ कर देते हैं। मैं आपको एक आसान तरीके से समझा देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये स्पेशल पर्पज़ व्हीकल या स्पेशल पर्पज़ एंटिटी है क्या चीज़। देखिए इंश्योरेंस कंपनी और अदर लेट्स लीजिंग कंपनी को ले लें कि लीजिंग कंपनी जो है सारा कुछ अपना लीज पर देती है, यही है ना, तो उनके रिसीवेबल्स होते हैं। अब देखिए रिसीवेबल्स की collection is a major problem, और आपने अगर बिजनेस चलाना है एज ए लीजिंग कंपनी तो ऑब्वियसली आपके पास पैसे हों तो आगे आप लीज पर लोगों को लेकर देंगे ना। तो अगर आपके सारे फंसे हुए हैं लेट्स से रिसीवेबल्स में, तो आप आगे बिजनेस नहीं कर सकते। तो आप क्या करते हैं, एक कंपनी और खड़ी करते हैं, उसका शेयर बेचते हैं, वहाँ से पैसा आता है, पैसे आपको आते हैं, आप अपने रिसीवेबल उनको बेच देते हैं। मेरी बात समझ में आ रही है कि रिसीवेबल वो कलेक्ट करेंगे आपके, आपके पास पैसे हैं वो कलेक्ट करके आपको देते जाएंगे और इस तरह से आपका बिजनेस प्रोग्रेस करता चला जाएगा। तो ये बेसिकली इट्स ए लेंथी टॉपिक, लेकिन मैंने आपको ब्रीफ किया कि कैसे स्पेशल पर्पस व्हीकल जो हैं वो बनाई जा रही हैं और कैसे ऑपरेट होती हैं। Agreement for a specific a temporary partnership, जैसे मैंने कहा ना टेम्प्रेरी, आपका वो पूरे रिसीवेबल्स आ गए, बस ख़त्म भी कर सकते हैं आप। A joint venture contribute investment, agree profit and share fifty fifty. अच्छा, ये अगर दो हैं तो फिफ्टी फिफ्टी हैं, और अगर तीन हैं तो वन थर्ड वन थर्ड हो जाएगा। Separate entity for a particular project having separate books of joint venture और any one of the party keeps the books of accounts. अब ये भी बात समझें कि अगर तो बहुत बड़ा बिजनेस में आप जा रहे हैं जॉइंट, जॉइंट वेंचर में, तो ज़रूरी है कि फिर आप उसके लिए एक अलग से ऑफिस बनाएं, उसके अलग से अकाउंटिंग करें ताकि पूरा कंट्रोल रहे। लेकिन अगर आप टेम्परेरी के तौर पर जाना चाह रहे हैं तो ये भी पॉसिबिलिटी कि one of the party can take care of this responsibility, कि वो अकाउंटिंग करे उसकी सारी और बाद में वो अकाउंट रेंडर करे और बाद में उसको वो सेटल भी कर ले। On completion the project the respective party get the account settle.
Sometime one may contribute finance, other may provide expertise, technical know how. मैं आपको प्रैक्टिकली बताता हूँ कि पाकिस्तान में टेक्सटाइल में आजकल क्या हो रहा है कि अभी तो अल्लाह का शुक्र है कि फैसलाबाद में ठीक ठाक चल पड़ा है बिज़नेस, लेकिन अब साल डेढ़ साल पहले की बात देखें तो वहाँ पर सारी लूम्स बंद हो गई थी। तो कुछ ही जो ये टेक्सटाइल ओनर्स थे, इन्होंने क्या किया कि उन मशीनों पर अपना धागा ले जाकर कपड़ा बनवाना शुरू कर दिया। तो ये भी एक अरेंजमेंट है। So this is what basically they do. अब आए इसमें एक थोड़ी सी डिटेल में जाते हैं। A Limited and B Limited both are builders. There is a huge government pro- project to build 20 stories complex inviting tenders among which involve 20 billion rupees. अब देखिए दो बिल्डर्स हैं और वो चाहते हैं कि हम ये गवर्नमेंट का कॉन्ट्रैक्ट जो है ना ले लें। They do not qualify for bid bid इसलिए कि 20 बिलियन एक के पास नहीं है। They decide to join together and formed SPE, P Limited. उन्होंने क्या किया कि एक पी लिमिटेड बनाई और उसमें उन्होंने वो अपना अपना जो पैसा है वो लगाएंगे। देखिए, and contributed ten million each and agree to share profit fifty fifty. अब बात समझ में आ गई कि बीस मिलियन, बीस बिलियन का जो प्रोजेक्ट है वो इकट्ठा एक नहीं कर सकता था, तो दोनों ने अपना दस दस बिलियन डाला और एक नई कंपनी बना ली, उसके शेयर इशू कर लिए और उसको लेके चल रहे हैं। The project में takes two to three years, इसमें मैंने टू ईयर्स लिखा है, to complete. They will wind up the SPE soon the project is completed. मैंने जैसे कहा ना, एक स्पेसिफिक पर्पज़ के लिए बनाई आपने ये कंपनी, जो ही एक प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा ये एंटिटी ख़त्म हो जाएगी। They win the tender on first of January 2021. P Limited issue shares to ventures and work started. Proper accounting records are maintained during 2021. Following results were achieved. मैंने कहा ना शॉर्ट कर रहा हूँ, मैं समझाने के लिए बात कर रहा हूँ, वरना तो पूरा सवाल है। रेवेन्यू अर्न एक साल में एट बिलियन का और डायरेक्ट कॉस्ट सिक्स बिलियन की, and there is a profit of two billion. हालांकि इसकी डिटेल आनी चाहिए ना कि प्रॉफिट में कब कैसे कैसे आया और कितनी कॉस्ट उसकी लगी, उसकी डिटेल में मैं नहीं किया। सिंपली बात कि एट मिलियन का रेवेन्यू अर्न किया और उस पर जो कॉस्ट इंकर हुई आपकी सिक्स बिलियन की, तो प्रॉफिट आपको हो गया टू बिलियन का। Each will record one billion profit in their income statement and one line on the basis of equity method. एक लाइन में बस अपना प्रॉफिट दिखाएंगे। Investment debit one billion and credit profit one billion. जो शेयर आपने ख़रीदे हुए हैं वो तो आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है, वो तो ऑलरेडी अलग से एक चीज़ है, इन्वेस्टमेंट्स इन एस पी वी तो वो अलग है। ये प्रॉफिट की बात हो रही है कि प्रॉफिट शेयर कर लेंगे।
There can be a separate entity each venture record investments in joint venture at the end of the year or end of the venture. Accounts will be prepared and profit and loss will be shared in an agreed ratio. Accounts will be settled and joint parties record their share of profit and loss and receivables and payable, close the books of the joint venture. तो इट्स सिंपल है, मैंने कॉन्सेप्चुअली बात क्लियर हो गई कि जॉइंट वेंचर में किस तरह से आप प्रॉफिट एंड लॉस शेयर करेंगे और अपनी बुक्स को क्लोज करेंगे। लेकिन क्लोज तब होंगी जब प्रोजेक्ट जिसके लिए आपने ये वेंचर की है वो कंप्लीट होगा। अभी तो एक साल गुजरा है ना, तो अभी तो और चलना है अगले साल। तो this is how basically the joint venture में अकाउंटिंग की जाती है, लेकिन इसको हम तो और ज़रा डिटेल में देखेंगे। Thank you very much.